कि यहां प्रिया अमर्ट कितना है 48 इंच यहां पर कितना है तो अगर वीडियो स्किप्ट करोगे तो कुछ भी समझ नहीं आएगा इसलिए वीडियो पूरा देखना दे नियवाद तो स्वागत आपका आज के नहीं वीडियो में तो ओनलाइन टेलरिंग क्लास के इस नहीं वीडियो में आपका स्वागत ही तो आज के वीडियो में हम देखने वाले है 40 कमर के सबसे एक प्लाजू का कटिंग जो जी हाइए हमारा है वो साइज है वो 40 कमर का साइज है वो 40 इं तकि आपको समझने में आसानी हो सकेए इतना हमार वजाने के बाद देखेए यहां पर हमने इसको इस तरह से मारकिंग करके तयार कर दिया हुआ है ताकि वीडियो ताकि छहदा लंबा ना हो सके इसके लिए और दूसरी बात में बता दो कि यह चुमने कपड़ा बी चाहिया हुआ है यह हम ने इस की स्तरीके से रज्फे मारा बंद वाला पार्ट हम 혁सा तरफ तरफ दिया है तोolenite सबसे पहले से पर लेता और उसके बाद में आपको एक बाद और के यह जो मैं कटिन्ग बता रहा है सिर्फ इसमें ही काम आएगा जो हमारा फूल इलश्टिक वाला और चारवपला हमारा सेम ही इसमें काम आएगा अगर देखिए प्लाजों हमारा और वह तरीके से कटिंग होता है तो हमारी अगर हमारी दूसरी चनल हरसीता ब्युटिक को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो छो हम व चैनल पर हमने दिखाया हुआ है उसमें हमारा half bed और उसमें हमारा पिछे का पला है वो उटके cutting होता है आगे का और पिछे का पला अलग-अलग से cutting होता है अगर वो वाले वीडियो देखने हैं तो हमारा अब लेंद का मार्किंग करने से पहले हमें एक मार्किंग करना है निए चालिस इंच के अनुसार निसको हमारा आएगा 15 इंच पर अब देखिए अगर आगयी का और पिछे का पलड़ा अलगtant कटिंग होता तो इसमें हम यहा से एक एकश्टरा उपर की तरफ करते थे और फिर हम जो आसन का मारकिंग करते थे वो हम करते थे करिबन साड़े instructions पर यहां पर यह अमरा इतना सलेती यह चाल ते साड़े तीन इन्च परक करें के यह बात आप ध्यान रखें तो देखें यहां पर जो हमारी 40 साइज के इसाब से जो इसका आएगा वह आएगा हमारा 15 इंच पर और उसके बाद जो भी एलें थे वह आप अपने कस्टमर के इसाब से रख सकते हैं यहां पर हमें 39 इंच ले रहा हूं और उसके बाद 40 पर एक मार्किंग करेंगे जो हमारा मार्किंग है वह आएगा मोल्डने के लिए वह मार्किंग हमारा आएगा इतना हमारा मार्किंग हो जाने के बाद इसको हम स्ट्रेट मिला लते है यह वाला हमारा मार्किंग मिल जाने के बाद अभी देखें सबसे प्रहला हम इसका हमारी आए थी वह आए थी 31 इंच तो देकि हमने जबी कस्टमर का नाप लिया था या आप भी कस्टमर का नाप लेते हैं तो इतना हमें ओल्डेड़ी लुजिंग लेकर ही नाप लेना है ताकि जबी वो कस्टमर उठने बेटने में उनको परेशान नहीं न अ हो और उसको comfortable feel हो इसके लिए हमें थोड़ा हलका हज हलका सा लूज रखके लेना चाहिए और तो दिखें लेना है और यहां पर हमारी थाय थर्ट थर्टी वन इंच है तो थर्टी वन इसका हमार आगे का और पिछे का पल्ला हम कटिंग करेंगे तो यह हमारा करीबन थर्टी वन को हम दो के साथ डिवाइड करना पड़ेगा तो यह हमारा आएगा करीबन साड़े साड़े पंदरा इंच तो यहां से हम इसको साड़े पंदरा इंच पर मार्किंग कर देंगे यह वाला मार्किंग हो जाने के बाद यहां पर हम करीबन दो इंच अंदर की तरफ म हुआ रहा है तो 9.3 इंच यहां पर हम इस तरीके से मार्किंग कर देंगे और उसके बाद मुहरी का मार्किंग करने में अगरापने कश्टम्रReiche करका नाप कर शक्ते हैं अगर ऐसे आपने नहीं लिए तोपको कुछ नहीं यह पर जो आपकी जितनी थाई है तो यहाँ पर भी वह इसेम प्रोसेस से हम 15-चिस पर हुआ एक मार्किंग कर देंगे यह वाला हमारा मार्किंग हो जाने के आब अभी देखें, यहां से और यहां से इस को इस तरीक से सिफा लाइन ड्रो करेंगे, यह वाली लाइन ड्रो हो जाने के बाद Прेहें यहां पर हम इसको गुलाई देंगे. अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे एक लाइक जरूर करे और यहां से आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और साथ में बेल आइकन भी दबाए ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे एक लाइक जरूर और यह हमारी गोलाई देने के बाद अभी दिखिए यहां पर हम इसको इसके साथ ऐसे सिधा हम मिला देंगे प्लाजों में अगर दिखे इस तरह में स्ट्रेट नहीं करना है तो आप क्या कर लोगी है गोर कर सके हूं by और वापस से एक बार और पौना इंच कर देना है करते हैं तो यहां पर आप सकते हो कि हमारा मारकिंग लग कर तैयार हो गया हुआ है अभी हमसे कटिंग करने के लिए तयार है तो सबसे पहले हम इसका कमवर का भी समझ लेंगे और फिर यहां पे हम आपको समझा दूंगा लेकिन हाँ कटिंग का पहले में आपको समझा देता हूं सब्सक्राइब करना फिर यह दिकिया है यहां पर आप हमने किए यह वाला मार्किंग किया साथ कंटिंग कर देना है यहां पर यहां पर इस तर्Assad कि कर देना है यहां इसना करना हैं कमर तो इसकी जो हमारी कमर थी वह थी 40 inch तो 40 inch की कमर है तो उसमें हम देखे सब चलवार का बेल्ड कटिंग करते हैं तो हम कितना करते हैं यहां पे हम उसको लोजिंग देते आठ इंच का तो यह हमारा हो जाएगा 48- 48 इंच तो आप यह 48 इंच याद रखे उसे पहले में बता दू कि इसमें जो हमारा Elastic आएगा वो करीबन आएगा 34 से लेकर 35 इंच का यह हमारा है वो Elastic का नाप है इतना हमार हो जाने के बाद देखें यहां पर हम करीबन एक से सवा इंच का एक्स्ट्रा मार्किंग करेंगे मार्किंग नहीं करेंगे बलके लगाएंगे लगाने के टाइम पर में आपको बता देता हूं देखें कटिंग तो हमने यहां तो यहां पर हमें इसको इस तरीके से यहां तक एक इंच यहां से आते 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 पोना इंच यहां पर यहां से आते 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 एक डाब जब आप सिले के जो डाब होता है वह एक डाब कर देंगे यह बात आप खास ध्यान रखे और यहां पर हम इसको अभी ना पेंगे तो द 18 इंस गिनते है तो दिखिए यहां पर यह हमारी हम इस साथ बढ़ी हरा तो यहां के लिए तयार है तो अभी हम इसे कटिंग कर सकते हैं तो यह वीडियो को कैसा लगा वो निच्च हमें कमेंट बोक्स में जरूर बताए तो आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई